हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं natver chaudhary। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे आप बिना एज कैलकुलेटर के भी कैसे अपनी उम्र को या फिर जैसे विद्यालय में हर तरह के बच्चे आते हैं और हमें एज निकालनी पड़ती है तो आप कैसे निकाल सकते हैं। सबसे पहले हम बात कर लें जैसे आज की डेट यहाँ पर जैसे 5 मार्च 2022 मैंने लिख रखा है क्योंकि हम आज की डेट में इसको बना रहे हैं। तो डीएवी जैसे मैंने यहाँ पे बारह चार उन्नीस सौ चौरानवे ले लिया एक उदाहरण के तौर पे, कोई भी आप ले सकते हैं, आप खुद की आप एज को फैलाएं यहाँ पर। उसके बाद जैसे दिन माह वर्ष यहाँ पे लिखे हुए, अब हमको वर्ष को आ, आगे लाना है, फिर माह फिर दिन। तो आज की डेट जो है 2022 को हम लेके आए, 2022 के बाद में माह को ले आए और दिन हो गया 5। डीओबी को ऐसे ही सेट कर देंगे उन्नीस सौ चौरानवे और 4 और यहाँ पर 12। इस तरह सेट करने के बाद हमको यहाँ पर जैसे ये 5 दिन है, 5 दिन में से 12 घटेगा नहीं, तो हमें इस माह में से जो कि ये मार्च का माह है, यहाँ से एक माह लेना पड़ेगा। एक माह में जितने होंगे, यानी इससे पहले का जो माह है फरवरी माह है, ये आपको थोड़ा ध्यान देना है। यहाँ पर फरवरी माह में होते हैं 28 दिन, तो 28 और 5 कितने हुए, 33 दिन हुए। 33 दिन में से जब आप 12 घटाओगे तो यहाँ पर कितना आ गया, 21 दिन आ गए। और यहाँ पर जो 3 माह थे ये रह गए 2 माह। इधर से फिर हमको क्या है, एक साल पूरा लेना पड़ेगा। एक साल पूरा लोगे तो एक साल में होते हैं 12 माह, 12 और 2 हो गए चौदह, चौदह माह। चौदह माह में से जब 4 गए तो यहाँ बच जाते हमारे पास 10। फिर उसके बाद ये 2021 रह जाता है जब यहाँ पे एक वहाँ पे चला जाता है। तो यहाँ पर नॉर्मल प्रक्रिया से हम घटाते हैं। एक यहाँ पर ले लिया, इस यहाँ बच गया एक, तो 11 में से 4 गया तो 7 बचा। इधर एक है, यहाँ से एक ले लेंगे, एक 19 रह जाएगा, ये 11 है, 11 में से 9 गया तो 2, तो 27 वर्ष 10 माह 21 दिन यहाँ पे आता है। आप कैलकुलेटर से फैला के देखना, बिल्कुल आपका सेम डिटो ये आएगा। इसी के अलावा आप कई उदाहरण और भी देख सकते हैं, आपको यही देखने को मिलेगा। लेकिन आपको जो मेनली चीज़ है वो ध्यान रखना है, जो माह यहाँ पे दिया हुआ है उससे पहले माह में कितने दिन होते हैं उस हिसाब से उसको जोड़ते हुए और घटाना है। यहाँ पर माह तो फिक्स है, 12 माह होते हैं, 12 प्लस उतना करते और उसको घटा लेना है। ये सेम प्रक्रिया है। इस तरह आप किसी भी एज को घटा सकते हैं, अर्थात एज को ज्ञात आप कर सकते हैं। धन्यवाद साथियों। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करते हुए अगर आप पहली बार विजिट करें तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसी तरह की अपडेट आपको इस चैनल पे लगातार मिलती रहेंगी।